हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मेरा नाम डॉक्टर ज्योति सिंह है और आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी प्रॉपर्टी commutativity. ठीक है, commutativity का मतलब क्या होता है? ठीक है, commutativity मतलब कि होता है कि जैसे कि अगर मैं वन प्लस टू करूं या टू प्लस वन करूं तो भी दोनों का रिजल्ट सेम आएगा। ठीक है, यानी कि नंबर को एक बार ये जैसे एडिशन है, इसकी जगह पे सब्ट्रैक्शन हो सकता है, मल्टीप्लिकेशन हो सकता है, डिवीजन हो सकता है। ठीक है, तो commutativity मतलब अगर इस नंबर को आगे रख दूं और इस नंबर को पीछे रख दूं, ठीक है, तो भी रिजल्ट वही आएगा। ठीक है, तो उन ऑपरेशंस को हम कहेंगे कि ये commutativity के रूल को फॉलो करते हैं। जिन ऑपरेशंस में आगे पीछे नंबरों को करने से या फ्लिप कर देने से चीज़ें नहीं बदलती हैं, उनको हम कहते हैं वो commutativity के रूल को फॉलो करते हैं। ठीक है, अब हम one by one whole number, integers और रैशनल नंबर को कंपेयर करेंगे कि वो कैसे commutativity की प्रॉपर्टी को फॉलो करते हैं। जैसे कि होल नंबर्स में ज़ीरो आता है, अगर हम ज़ीरो प्लस सेवन करें या सेवन प्लस ज़ीरो करें तो भी दोनों में रिजल्ट क्या आएगा, सेवन ही आएगा ना। ठीक है, वैसे ही अगर हम थ्री प्लस टू करें या टू प्लस थ्री करें, ठीक है, या थ्री प्लस टू करें तो भी फाइव आएगा और यहाँ पे भी फाइव ही आएगा। ठीक है, सो हम क्या कह सकते हैं, a plus B is equal to B, B plus A. ठीक है, यानी कि होल नंबर्स में एडिशन में एडिटिव, एडिशन is commutative. ठीक है, होल नंबर्स के केस में एडिशन जो है वो कम्यूटेटिव है, यानी कि a plus B is equal to B plus C. ठीक है, तो हम कहेंगे कम्यूटेटिव है। वैसे ही सब्सट्रैक्शन में अगर हम देखें कि ये कम्यूटेटिव है कि नहीं, मान लीजिए फाइव माइनस टू करूं तो क्या आएगा, थ्री आएगा, लेकिन अगर मैं टू माइनस फाइव करूं तो क्या आएगा, माइनस थ्री आएगा, है ना। तो सब्सट्रैक्शन is not commutative, यानी ये जो रिजल्ट है ये डिफरेंट आएगा, एक में प्लस थ्री आ रहा है और एक में माइनस थ्री आ रहा है। ठीक है, तो सेम रिजल्ट नहीं आ रहा है ना, तो सब्सट्रैक्शन is not commutative. ठीक है, अब मल्टीप्लिकेशन करते हैं, जैसे कि अगर मैं फाइव इंटू थ्री करूं, ठीक है, तो क्या आएगा, फिफ्टीन। ठीक है, और अगर मैं थ्री इंटू फाइव करूं तो क्या आएगा, फिफ्टीन, है ना। तो मल्टीप्लिकेशन हम क्या देख रहे हैं कि नंबर को अदल बदल के करने से भी रिजल्ट वही आ रहा है, इसीलिए हम कह सकते हैं होल नंबर के केस में मल्टीप्लिकेशन जो है एक कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है। ठीक है, वहीं पे अगर हम ये देखें इन डिवीजन के केस में, अगर हम ये देखें कि फाइव डिवाइडेड बाय टेन देख लें, ठीक है, होल नंबर्स है, ठीक है। तो इसका रिजल्ट जो है वो अगर टेन डिवाइडेड बाय फाइव देख लें, ठीक है, तो यहाँ पे five divided by ten point five आ जाएगा और यहाँ टेन डिवाइडेड बाय फाइव जो है आ जाएगा आपके पास कितना, फाइव टू जा टेन, टू आ जाएगा, ठीक है। तो डिवीजन में ऐसा नहीं चल सकता है कि फाइव डिवाइडेड बाय टेन लिखो या टेन डिवाइडेड बाय फाइव लिखो, एक ही आंसर आएगा, ऐसा नहीं होता है डिवीजन में, ठीक है। तो division is not commutative property. तो होल नंबर्स के केस में एडिशन में ने कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी शो की और मल्टीप्लिकेशन ने कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी शो की, सब्सट्रैक्शन कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी शो नहीं करता है, डिवीजन भी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी शो नहीं करता है। वहीं अगर हम इसी को इंटीजर्स के केस में देखें, सो अब हम एडिशन के केस में देखेंगे कि एडिशन कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी शो करते हैं कि नहीं करते हैं। जैसे कि थ्री प्लस फोर कर लिया तो क्या आएगा, सेवन आएगा, और फोर प्लस थ्री करोगे तो भी, भी सेवन आएगा, ठीक है। नाइन प्लस टू करोगे तो भी इलेवन आएगा और टू प्लस नाइन करोगे तो भी इलेवन आएगा, ठीक है, एडिशन के केस में। तो एडिशन जो है वो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है इन केस ऑफ इंटीजर्स, ठीक है। सो वहीं पे अब हम देखते हैं सब्सट्रैक्शन में is minus five minus minus three is equal to minus three minus five, नहीं ना, ये नहीं होगा, ठीक है। Minus five minus minus three आपके पास क्या आएगा, ये एट आ जाएगा, ठीक है, ये दोनों प्लस हो जाएंगे और ये एट हो जाएगा, ठीक है। और ये माइनस थ्री माइनस फाइव क्या आ जाएगा, ये माइनस एट हो जाएगा। तो सब्सट्रैक्शन is not, यहाँ में माइनस एट आ रहा है, यहाँ एट आ रहा है, तो सब्सट्रैक्शन भी जो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी नहीं है इन केस ऑफ इंटीजर्स। वहीं मल्टीप्लिकेशन में हम देखें थ्री इंटू फोर करेंगे तो भी ट्वेल्व आएगा और फोर इंटू थ्री करेंगे तो भी ट्वेल्व आएगा। तो मल्टीप्लिकेशन जो है वो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है in case of integers. Division, division में फिर से वही, ठीक है, जैसे कि अगर मैं फिफ्टीन डिवाइडेड बाय थ्री करूं तो कितना आएगा, फाइव आएगा, लेकिन थ्री डिवाइडेड बाय फिफ्टीन करूं तो फाइव नहीं आएगा, ठीक है, ठीक है, ये फाइव नहीं आएगा। तो division is not commutative property in case of integers, okay. अब हम देखते हैं बात रैशनल नंबर की, जो कि हमारा पॉइंट है स्टडी का, ठीक है। तो रैशनल नंबर में क्या होता है, सबसे पहले हम एडिशन का ऑपरेशन देखते हैं कि रैशनल नंबर एडिशन के ऑपरेशन में कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी शो करते हैं कि नहीं करते हैं। जैसे सपोज एक रैशनल नंबर ले लिया है two by three minus two by three plus five by seven, तो इसका रिजल्ट आ गया वन बाई ट्वेंटी वन। लेकिन अगर हम ठीक उल्टा कर दें, फाइव बाई सेवन को पहले लिख दें और टू बाई थ्री को बाद में लिखें तो भी वही रिजल्ट आएगा वन बाई ट्वेंटी वन, ठीक है। वैसे ही minus two by three plus five by seven is equal to five by seven plus minus two by three, यानी हम ऐसे लिख सकते हैं इस बात को, ठीक है। चाहे टू बाई थ्री को पहले लिखो चाहे फाइव बाई सेवन को पहले लिखो, रिजल्ट हमारा वन बाई ट्वेंटी वन ही आएगा, ठीक है। वैसे ही अदर एक एग्जाम्पल देखते हैं, minus six by five plus minus eight by three, ठीक है, ये कितना आएगा, ये इसको अगर हम देखें यहाँ पे तो ये आ जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन, सिक्स थ्री जा eighteen, minus sign minus five eight जा फोर्टी, ठीक है। तो हमारे पास आ गया ये एट और ये five, minus fifty eight by fifteen, ठीक है। वहीं पे अगर हम इसी नंबर को minus eight by three plus minus six by five करें तो भी minus fifty eight by fifteen ही आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि minus six by five plus minus eight by three is equal to minus eight by three plus six by five, ठीक है। इस तरीके से हम लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। सो, हम ये कह सकते हैं कि एडिशन के केस में in case of rational numbers जो है ये rational numbers commutative property show करते हैं, ठीक है। जैसे कि हम देख सकते हैं minus three by eight plus one by seven is equal to one by seven plus minus three by eight, तो ये कितना आएगा, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और ये एट वन जा एट, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, इलेवन में से एट गया थ्री और ये one, minus thirteen by fifty six, ठीक है। तो दोनों का ही result minus thirteen by fifty six आएगा, okay. So we can say A plus B is equal to B plus A, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि रैशनल नंबर एडिशन के ऑपरेशन में कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी शो करते हैं, चाहे ए प्लस बी लिखिए चाहे बी प्लस ए लिखिए, एक ही रिजल्ट आएगा रैशनल नंबर के केस में, ठीक है। अब हम सब्सट्रैक्शन की बात करते हैं कि सब्सट्रैक्शन कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी शो करता है कि नहीं करता है। होल नंबर्स और इंटीजर्स के केस में तो सब्सट्रैक्शन ने कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी शो नहीं किया था। अब इसमें देखते हैं, अगर हम two by three minus five by four करें को ऐसे लिख सकते हैं क्या, जैसे हम एडिशन के केस में लिखते हैं five by four minus two by three. चलो दोनों का रिजल्ट देखते हैं, ठीक है। पहला हम देखते हैं two by three minus five by four, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और फोर टू ज़ा एट माइनस थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ठीक है। तो ये फिफ्टीन माइनस एट कितना आया आपका, nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, ठीक है। Seven minus seven by twelve ये आया। अब और अगर हम इसका देखें, ठीक है, तो ये आ जाएगा नीचे ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन माइनस फोर टू ज़ा एट, ठीक है। तो ये भी आ जाएगा आपका सेवन बाई ट्वेल्व, ठीक है। तो फर्स्ट केस में माइनस सेवन बाई ट्वेल्व आया और सेकेंड केस में सेवन बाई ट्वेल्व आया, ठीक है। तो ये दोनों क्या सेम है, बराबर है ये दोनों? नहीं ना, अलग अलग है। तो हम ये कह सकते हैं कि सब्सट्रैक्शन जो है वो in case of in case of rational numbers subtraction is not commutative property, ठीक है। सो सब्सट्रैक्शन जो है कम्यूटेटिव का रूल नहीं फॉलो करता है रैशनल नंबर के केस में। अब मल्टीप्लिकेशन का देखते हैं, ठीक है।
Minus seven by three into six by five कितना होता है, सेवन फाइव थ्री जा फिफ्टीन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, ठीक है, ये आ गया रिजल्ट। अगर हम इसको पहले लिख दें और इसको बाद में लिखें, जैसे कि यहाँ पे लिखे six by five into minus seven by three, तो भी तो यही रिजल्ट आएगा, फिफ्टीन माइनस फोर्टी टू, ठीक है। और दूसरे एग्जाम्पल में देखिए minus eight by nine into four minus four by seven is equal to four by seven into eight by nine, कितना आंसर आएगा इसका, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री और एट फोर जा थर्टी टू, ठीक है, तो ये रिजल्ट आया। तो ये दोनों ही केस में यही रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं a into b is equal to b into a, ठीक है, for any two rational numbers a and b, यानी कि मल्टीप्लिकेशन जो है कम्यूटेटिव रूल को फॉलो करता है, ठीक है। अब डिवीजन के केस में देखते हैं, minus five by four divided by three by seven is equal to three by seven, ये है क्या, ऐसा होता है क्या? आप देख सकते हैं कि माइनस फाइव बाई फोर को डिवाइड किया यानी सेवन बाई थ्री से इंटू कर देंगे, यहाँ पे इसको उलट देते हैं ना, इंटू का साइन लग जाता है यहाँ पे, ठीक है, डिवीजन के केस में। तो ये आ जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव माइनस साइन, ठीक है। अब वहीं पे इस ऑपरेशन को अगर हम करें, ठीक है, तो ये आ जाएगा three by seven into four by five, ठीक है, ये माइनस यहाँ पे, ठीक है, तो ये आ जाएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ठीक है, तो ये ट्वेल्व बाई थर्टी फाइव आएगा और ये थर्टी फाइव बाई ट्वेल्व आएगा, ठीक है। तो ये दोनों ही अलग अलग हैं, यानी कि डिवीजन के केस में रैशनल नंबर जो है कम्यूटेटिव रूल को फॉलो नहीं करता। तो एडिशन और मल्टीप्लिकेशन जो है कम्यूटेटिव रूल को फॉलो करते हैं, वहीं सब्सट्रैक्शन और डिवीजन जो है कम्यूटेटिव रूल को फॉलो नहीं करते हैं in case of rational numbers, ठीक है। तो एक आपको टेबल दी गई है, उसमें आपको भरना है कि क्या ये फॉलो करते हैं। तो रैशनल नंबर्स कम्यूटेटिव रूल को फॉलो करते हैं एडिशन के केस में, यस। कम्यूटेटिव रूल को फॉलो करते हैं सब्सट्रैक्शन के केस में रैशनल नंबर्स, नो। मल्टीप्लिकेशन के केस में फॉलो करते हैं, यस, ठीक है। डिवीजन के केस में फॉलो करते हैं, नो, ठीक है। वहीं इंटीजर्स, इंटीजर्स जो है एडिशन को फॉलो करते हैं, यस, ठीक है। सब्सट्रैक्शन को फॉलो करते हैं, कम्यूटेटिव रूल को नहीं फॉलो करते हैं, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन को फॉलो करते हैं, यस, ठीक है। डिवीजन को फॉलो करते हैं, नो, ठीक है। होल नंबर्स एडिशन को फॉलो करते हैं कम्यूटेटिव रूल को, यस। सब्सट्रैक्शन को फॉलो करते हैं, नो, ठीक है। और मल्टीप्लिकेशन को फॉलो करते हैं कम्यूटेटिव रूल को, यस। डिवीजन को करते हैं, नो, ठीक है। नेचुरल नंबर्स कम्यूटेटिव रूल को एडिशन के केस में फॉलो करते हैं, यस। सब्सट्रैक्शन को करते हैं, नो। और मल्टीप्लिकेशन को करते हैं, यस। और डिवीजन को करते हैं, नो, ठीक है। तो कम्यूटेटिव रूल को जो है rational numbers, integers, whole numbers, natural numbers in case of addition, ठीक है, सारे के सारे रैशनल नंबर्स भी, इंटीजर्स भी, होल नंबर्स भी, नेचुरल नंबर्स भी एडिशन की प्रॉपर्टी में कम्यूटेटिव रूल को फॉलो करते हैं। मतलब कि a प्लस बी करो चाहे b प्लस ए करो, एक ही बात है, ठीक है, b प्लस ए करो। और सब्सट्रैक्शन के केस में कोई फॉलो नहीं करता है ये कम्यूटेटिव रूल को। मल्टीप्लिकेशन के केस में सब फॉलो करते हैं, यानी एडिशन और मल्टीप्लिकेशन में सब के सब कम्यूटेटिव रूल को फॉलो करते हैं और सब्सट्रैक्शन और डिवीजन में कोई भी कम्यूटेटिव रूल को फॉलो नहीं करता है, ठीक है। आई होप कि आपको commutativity की प्रॉपर्टी अच्छे से समझ में आई होगी। And still if you have any doubts then you can write your comments in the comment section. I will try to resolve them as soon as possible. Thank you so much.